दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray के राइट हैंड कहे जाने वाले अनिल परब पर ईडी ने एक्शन लिया है। ईडी ने नया समन जारी करते हुए 28 सितंबर को पूछताछ के लिए तलब किया है। एजेंसी द्वारा अनिल परब को जारी किया गया दोस्तों ये दूसरा समन है। इससे पहले शिवसेना नेता को 31 अगस्त को तलब किया गया था इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से, लेकिन उन्होंने एक लोक सेवक और महाराष्ट्र राज्य मंत्री के तौर पर कुछ प्रतिबद्धताओं का हवाला देते हुए ईडी से कुछ समय मांगा था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बर्खास्त सहायक पुलिस निरीक्षक सचिन वाजे का बयान दर्ज होने के बाद महाराष्ट्र के गृह विभाग में तबादला पोस्टिंग से जुड़े मामले में अनिल परब ईडी के निशाने पर आ गए थे। सचिन वाजे ने अपने बयान में कथित तौर पर ईडी अधिकारियों को बताया था कि अनिल परब और Anil Deshmukh दोनों ने 10 पुलिस अधिकारी डीसीपी लेवल के जो रैंक के अधिकारी थे उनके ट्रांसफर को रोकने के लिए 20 करोड़ रुपए जो है प्राप्त किए थे, जिनके ट्रांसफर का आदेश तत्कालीन मुंबई पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह ने दिया था। वाजे ने आरोप लगाया था कि स्थानांतरण आदेश में नामित डीसीपी से 40 करोड़ रुपए जो है लिए गए थे, जिनमें से 20 करोड़ रुपए परब और देशमुख को जो है पहुंचाए गए थे। उन्होंने दोस्तों आगे दावा किया कि Anil Deshmukh के लिए पैसा उनके निजी सचिव और ईडी द्वारा गिरफ्तार आरोपी संजीव पलांडे को प्राप्त हुआ था और अनिल परब के लिए पैसे क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी बजरंग खरमाटे को प्राप्त हुआ था। सचिन वाजे ने आगे आरोप लगाया था कि संजीव पलांडे ने Anil Deshmukh के लिए ट्रांसफर पोस्टिंग संबंधी जो है काम संभाला था, जबकि बजरंग खरमाटे ने अनिल परब के लिए ट्रांसफर पोस्टिंग संबंधी काम संभाला था। तो कुल मिलाकर दोस्तों जो ईडी है, ईडी ने एक नया समन जारी कर दिया है और 28 तारीख को अनिल परब को पूछताछ के लिए तलब किया है कि आइए आपसे इंटेरोगेशन की जाएगी। इससे पहले जो समन उन्हें भेजा गया था उसमें उन्होंने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का हवाला देकर कि पहले से ही जो सारे के सारे काम हैं वो स्केड्यूल्ड हैं, जिसकी वजह से वो पेश नहीं हो सकते, लिहाजा उन्होंने 14 दिन का समय मांगा था। तो अब ईडी ने फिर से तलब किया है उन्हें पूछताछ के लिए और जो भी जो ये दरअसल वसूली के पैसे लेन देन की बात निकलकर सामने आ रही है, इसके रिगार्डिंग ईडी इंटेरोगेशन करेगी। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये ईडी का एक बड़ा एक्शन इस पूरे के पूरे मामले में जो ये नया डेवलपमेंट निकलकर सामने आया वो मैंने आपको बताया। जैसे ही इस मामले में कोई नया अपडेट निकलकर सामने आएगा तुरंत आपके बीच में मैं लेकर उससे हाजिर हूँगा। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।